दिन की वीडियो में मैंने आपको न्यूज़ दी थी कि कैसे भारत की लाखों मदद के बावजूद श्रीलंका ने एक बार फिर भारत के लिए मुश्किलें खड़ी करते हुए अपने नॉर्दर्न पार्ट में, जो कि भारत से मात्र 50 से 60 किलोमीटर दूर है, वहां पर कई सारे चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को हरी झंडी दे दी है। चलो श्रीलंका ने तो धोखा दे ही दिया, लेकिन अब खबर निकल कर आ रही है कि भारत ने Bangladesh की बहुत ही बड़ी मदद कर दी है और पड़ोसी धर्म निभाते हुए भारत ने बहुत ही मुश्किल और नाजुक
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम Bangladesh কেমন আছে সবাই? আশা করি আপনার সবাই ভালো আছেন। फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद नईम, चैनल पर welcome back. आज इस वीडियो पे मैं रिएक्शन लेके आया हूं। वीडियो है जी Indian media on Bangladesh। मतलब इंडियन जो है, Indian media क्या कह रहा है Bangladesh के बारे में। मतलब इंडिया जो है वो शुरू से यही कहता है कि हमारे जो एहसान हैं Bangladesh के, वो Bangladesh अब भूल गया है, अब Bangladesh खुद मुख्तार हो गया है। मतलब इस तरह का जो टाइटल है उस वो यही है, बीडी ट्यूब जिनका ये ओरिजिनल वीडियो है। तो देखते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, जो दोस्त फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बने बेल आइकॉन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक टाइम से पहुंचती रहें। तो करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। मेरे साथ रहेगा, पूरा वीडियो देखिएगा। Here we go.
আসসালামু আলাইকুম, আমন্ত্রণ জানাচ্ছি বিডি টিউবের আজকের আয়োজনে।
वालेकुम अस्सलाम।
সাথে আছি আমি হাসানুল ইসলাম। ভারতীয় মিডিয়া সম্প্রতি সময়ে Bangladesh-কে নিয়ে যা ইচ্ছা তাই মন্তব্য করে যাচ্ছে। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা যখন ভারতীয় কোনো কোম্পানিকে প্রকল্প দেওয়া বাতিল করে কোনো চীনা কোম্পানিকে দেয়, তখন ভারতীয় মিডিয়া প্রচার করে Bangladesh চীনের ইশারায় চলে। আবার একই ঘটনা যখন উল্টো হয় তখন Bangladesh-কে মাথায় তুলে নাচে। ভারতীয় মিডিয়া ক্ষণে ক্ষণে নিজেদের রূপ পাল্টায়। টাইটেল ও থাম্বনেল দেখে নিশ্চয়ই আপনাদের বুঝতে বাকি নেই আজকে আমরা কি নিয়ে কথা বলবো। ভারতীয় মিডিয়া দাবি করছে Bangladesh-ও নাকি শ্রীলঙ্কার মতো ভারতকে ধোকা দিচ্ছে। ভারত সবসময় Bangladesh-কে সাহায্য করে এসেছে, কিন্তু Bangladesh-এ নাকি ভারত ও হিন্দু বিরোধী মনোভাব দিন দিন বৃদ্ধি পাচ্ছে। ভারত Bangladesh-কে কিভাবে এবং কি দিয়ে সাহায্য করেছে তা আমার জানা নেই, কিন্তু ভারতীয় মিডিয়া ইদানিং যে দাবি করছে Bangladesh হিন্দু বিরোধী সাম্প্রদায়িক রাষ্ট্র, তা নিয়ে আমার কিছু প্রশ্ন আছে ভারতীয় মিডিয়া ও পশ্চিমবাংলার দাদাদের কাছে। ভিডিওর শেষে সেই প্রশ্ন নিয়ে আলোচনা করব। তার আগে আসুন দেখে আসি ভারত Bangladesh-কে কি এমন সাহায্য করেছে যা নিয়ে ভারতীয় মিডিয়া মায়াকান্না করছে।
दिन की वीडियो में मैंने आपको न्यूज़ दी थी कि कैसे भारत की लाखों मदद के बावजूद श्रीलंका ने एक बार फिर भारत के लिए मुश्किलें खड़ी करते हुए अपने नॉर्दर्न पार्ट में, जो कि भारत से मात्र 50 से 60 किलोमीटर दूर है, वहां पर कई सारे चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को हरी झंडी दे दी है। चलो श्रीलंका ने तो धोखा दे ही दिया, लेकिन अब खबर निकल कर आ रही है कि भारत ने Bangladesh की बहुत ही बड़ी मदद कर दी है और पड़ोसी धर्म निभाते हुए भारत ने बहुत ही मुश्किल और नाजुक स्थिति में Bangladesh की मदद के लिए हाथ बढ़ाया है। भारत ने Bangladesh की क्या मदद की वो बताने से पहले मेरे को स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक कोट याद आ रहा है। उन्होंने एक बार कहा था कि हम अपने मित्र तो बदल सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं।
यानी भारत के दोस्त बेशक बदल जाएं, जैसे अमेरिका पहले हमारा मित्र नहीं हुआ करता था, जो कि अब धीरे धीरे करीब आते जा रहा है। वहीं रशिया जो कभी बहुत ही करीबी मित्र हुआ करता था, वो अब धीरे धीरे दूर जा रहा है। लेकिन जो कई दशकों से हमारे पड़ोसी हैं, वो ना कभी बदले हैं, ना ही कभी बदलेंगे। वैसे ये कोट तो चलो ठीक है, मगर निराशा इस बात से होती है कि ये चीज बस भारत को ही समझ आती है, बस हमारी सरकारों को ही समझ आती है, लेकिन नेपाल, Bangladesh, श्रीलंका जैसे हमारे पड़ोसी देशों को बिल्कुल नहीं आती है, जो बस इंडिया वर्सेस चाइना राइवलरी का फायदा उठाने के चक्कर में खुद के लिए तो मुसीबतें खड़ी कर ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ भारत के लिए भी अब मेजर थ्रेट बनते जा रहे हैं।
अच्छा।
जैसे श्रीलंका आज चाइना के डेब्ट ट्रैप में फंसते फंसते बिकने की कगार पर आ गया है। खुद तो वो बर्बादी की ओर बढ़ रहा है, लेकिन इंडिया के पूरे साउदर्न पार्ट की सुरक्षा के लिए श्रीलंका मेजर थ्रेट बनते जा रहा है। खैर, भारत तो फिर भी भारत है। हमारा और हमारी सरकार का दिल बहुत ही बड़ा है और इस उम्मीद में कि Bangladesh को भी अकल आएगी, भारत ने कोविड 19 से लड़ाई में मदद के लिए Bangladesh को बहुत ही बड़ी राहत दे दी है।
हो।
दरअसल the Times of India, ANI news agency, Dainik Jagran और कई बड़े बड़े मीडिया हाउसेस के हवाले से मीडिया रिपोर्ट सामने निकल कर आ रही है कि भारत ने Bangladesh के लोगों को गिफ्ट के तौर पर दो बड़े बड़े ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स ही गिफ्ट कर दिए हैं, जो कि आज Bangladesh पहुंच गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत से दो medical grade oxygen plants Andhra Pradesh के विशाखापट्टनम से सोमवार यानी मंडे को रवाना कर दिए गए थे, जो कि आज थर्सडे को जाकर Bangladesh पहुंचे हैं। वैसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत ने Bangladesh को ये प्लांट्स पहुंचाने के लिए इंडियन नेवी को डिप्लॉय किया था, यानी ये प्लांट्स बाय रोड नहीं गए हैं, ये ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स आईएनएस सावित्री ने Bangladesh पहुंचाए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि दोनों में से एक प्लांट Bangladesh की राजधानी ढाका में स्थित ढाका मेडिकल कॉलेज में इंस्टॉल किया जाएगा, जबकि दूसरे प्लांट का इस्तेमाल Bangladesh नेवी करेगी। Bangladesh की बात करें तो उसने भी जब भारत में कोविड 19 पीक पर था, तब भारत की मदद के लिए एंटीवायरल ड्रग्स और कुछ पीपीई किट्स भेजी थी। इसलिए पड़ोसी देश होने के नाते हमारा भी फर्ज बनता है कि हम Bangladesh की मदद करें। लेकिन निराशा बस Bangladesh में जो आज की डेट में एंटी इंडिया और एंटी हिंदू सेंटिमेंट्स बढ़ रहे हैं उसको लेकर होती है, जिसका स्पष्ट उदाहरण है पीएम नरेंद्र मोदी जी की Bangladesh यात्रा, जिस दौरान Bangladesh के कई सारे कट्टरपंथी लोग पीएम मोदी के खिलाफ सड़कों पर उतर आए थे।
अच्छा।
इसीलिए हम आशा करते हैं कि भारतीय सरकार की ये मदद Bangladesh के लोगों में भारत के प्रति थोड़ा सम्मान को बढ़ाएगी, क्योंकि मुसीबत में Bangladesh के लोगों के काम बस भारत ही आता है, ना कि पाकिस्तान या चाइना।
अच्छा।
অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখার জন্য। আমার প্রশ্ন, Bangladesh-এর কোনো মন্ত্রী বা এমপিকে কখনো বলতে শুনেছেন যে এই দেশ শুধুমাত্র মুসলমানদের দেশ? পাবেন না, কারণ মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে সবাইকে নিয়ে দেশকে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছেন। অন্যদিকে ভারতীয় মন্ত্রী এমপিদের মুসলমানদের টার্গেট করে বক্তব্য প্রতিদিনের রুটিন। এখন আপনারাই বিবেক দিয়ে বিচার করুন কোন দেশ সাম্প্রদায়িক দেশ।
ভারতীয় এই সাংবাদিক বলছে, বাংলাদেশে ভারত বিরোধী মনোভাব বৃদ্ধি পেয়েছে, কিন্তু কেন বৃদ্ধি পেয়েছে তা এই ভারতীয় গদি মিডিয়া খুঁজতে যায়নি। নেপাল দু হাজার পনেরো সাল পর্যন্ত ভারতের সবচেয়ে কাছের বন্ধু দেশ ছিল, কিন্তু বর্তমানে নেপালও ভারত থেকে দূরে সরে যাচ্ছে। নেপাল এবং ভারত উভয়ই হিন্দু সংখ্যাগরিষ্ঠ দেশ, কিন্তু এরপরেও কেন নেপাল ভারত থেকে দিন দিন দূরে সরে যাচ্ছে? আশা করি ভারতীয় মিডিয়া ও ভারতীয় দাদারা এই প্রশ্নগুলোর উত্তর খোঁজার চেষ্টা করবেন। সব মিলিয়ে কেমন ছিল আজকের ভিডিও আমাদের কমেন্ট করে জানাতে একদমই ভুলবেন না।
ओके गाइस, तो ये था आज का वीडियो। सबसे पहली बात तो मैं आप लोगों को ये बता दूं, बल्कि बांग्लादेशी भाई तकरीबन ये जानते ही हैं कि इंडिया जो है वो शुरू से ही मतलब अपना हक जताता रहा है Bangladesh के ऊपर। ये कहता रहा है कि Bangladesh को आ, मतलब आज़ाद करवाया है इंडिया ने, इंडिया की हेल्प से Bangladesh अलग हुआ। तो Bangladesh भाई हमारी गलतियों से, हमारे जो पॉलिटिशियंस थे उनकी गलतियों से अलग हुआ। ना हमारे पॉलिटिशियंस ना इंसाफ़ी करते Bangladesh के साथ, तो ना आज Bangladesh एक अलग कंट्री होता, बल्कि पाकिस्तान का हिस्सा ही होता। पहली बात तो ये है। और दूसरी बात ये कि एक कमज़ोर कंट्री समझ के हमेशा से भारत ने जो है Bangladesh को दबा के रखा, अपने मतलब हुक्मरानी Bangladesh के ऊपर करने की कोशिश की, जो कि अब नहीं चलेगी। Bangladesh जो है आज एक मतलब खुद मुख्तार कंट्री बन गया है। आज Bangladesh किसी, किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं है। Bangladesh जो है वो एक मतलब उभरता हुआ राइजिंग टाइगर है। Bangladesh जिस हिसाब से ग्रो कर रहा है, जिस हिसाब से मतलब Bangladesh आगे बढ़ रहा है, Bangladesh ने जीडीपी में तरक्की की है, Bangladesh मतलब ग्रोथ रेट में आगे बढ़ रहा है। कोरोना के दिनों में भी, कोविड के दिनों में भी Bangladesh में मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ा उसकी मतलब जीडीपी में, ग्रोथ रेट में उसी रफ्तार से माशाल्लाह से अगर पूरी दुनिया में असरअंदाज हुई है, पूरी दुनिया जो है उस पर असर हुआ है कोविड का, लेकिन Bangladesh माशाल्लाह से उसी स्पीड से तरक्की करता रहा है। आज इतने मतलब डेवलप हो रहा है, चाइना इन्वेस्ट कर रहा है, जापान इन्वेस्ट कर रहा है Bangladesh में। Bangladesh के साथ जो है कारोबार अच्छे हो रहे हैं, Bangladesh की एक्सपोर्ट बढ़ रही है। Bangladesh की जो गारमेंट्स है आज इंडिया की गारमेंट से अच्छी और सस्ती में मतलब फॉरेन को मिल रही है। अगर यूएसए में यूएसए को अगर बांग्ला सॉरी इंडियन जो हैं वो 12 डॉलर की एक शर्ट सेल करते थे, तो वही शर्ट जो है Bangladesh 8 डॉलर में दे रहा है। Bangladesh को लेबर कॉस्ट कम पड़ रहा है, Bangladesh का प्रोडक्ट अच्छे हैं, बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं और मतलब उनके जो हैं स्टैंडर्ड के मुताबिक हैं और सारे कंट्री इसीलिए जो हैं वो Bangladesh की तरफ मुतवज्जो हैं। तो आज अगर इंडिया ये कह रहा है हमारा कोई एहसान है Bangladesh पे, तो इंडिया का कोई एहसान नहीं है। Bangladesh अपने पाँव पे खुद खड़ा हुआ है। इंडिया को जब पानी की ज़रूरत हुई तो रोक लेता था, जब पानी ज़्यादा वाफर मिकदार में होता है तो छोड़ देता है, तब Bangladesh में फ्लड आ जाते हैं तो तब इंडिया कहाँ होता है। पाकिस्तान के साथ भी गाइस इंडिया यही करता है, जब पानी की ज़रूरत हो तो पानी जो है वो रोक लेता है, पानी नहीं आने देता। जब बारिशें होती हैं, ज़्यादा पानी होता है तो पानी ज़्यादा छोड़ दिया जाता है। तो यही काम जो है वो इंडिया Bangladesh के साथ भी कर रहा है। डैम बनाए हुए हैं, जो बिजली पैदा होती है उस, उस वही बिजली Bangladesh को सेल कर रहे हैं। मतलब हर लिहाज से Bangladesh को अपने काबू करने के चक्कर में लगा हुआ है इंडिया। लेकिन Bangladesh जो है अब इनके हाथों में नहीं आने वाला। अब Bangladesh वो Bangladesh नहीं रहा। अब Bangladesh जो है वो मतलब किसी भी कंट्री के साथ कोई भी मतलब बिगाड़ पैदा नहीं करना चाहता। Bangladesh की ये कोशिश है कि मेरे जो नेबर्स कंट्री हैं, नेपाल है, पाकिस्तान है, इंडिया है, श्रीलंका है, चाइना है, सबके साथ जो ताल्लुकात हैं वो अच्छे हों। लेकिन इंडिया को मतलब ये बात जो है वो हज़म नहीं हो रही। वो तो कहता है कि Bangladesh जो है हमारे कहने पर चले, जो हम कहें वही Bangladesh करे। तो गाइज़ कैसा लगा आप लोगों को आज का ये वीडियो, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।